नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, केवल एक महीने में दूर होंगे सफ़ेद दाग, इस्तेमाल करें लाल मिट्टी। यह है आज का टॉपिक है आप सभी के लिए। जी हाँ, जब भी सफ़ेद दाग हो जाते हैं कहीं भी फेस पर या फिर शरीर पे, तो हम अनकंफर्टेबल फील करने लगते हैं, हमारी सुंदरता को जैसे ग्रहण लग जाता है। इसलिए आज हम आप सभी के लिए ये टॉपिक लेकर के आए हैं। सफ़ेद दाग किसी को भी हो सकते हैं और ये एक बीमारी है जो समय पर इलाज करने से ठीक हो सकती है, लेकिन कई बार लोग इसे छूत की बीमारी मान लेते हैं और इस कारण इस बीमारी से ग्रस्त मरीजों के साथ उठना बैठना तक बंद कर देते हैं, जबकि ये गलत है। अगर ये लड़कियों को हो जाए तो उनका तो पूरा जीवन आफत में पड़ जाता है, यानी कि उनको बहुत परेशानियों का सामना करना पड़ता है, क्योंकि ऐसी लड़कियों की शादी होने में काफ़ी दिक्कतें आती हैं और कईयों की तो हो भी नहीं पाती है, जबकि ये भी गलत है। तो इन गलत चीज़ों को ठीक करने के लिए क्या किया जाए, यही है आज का टॉपिक आप सभी के लिए। इन गलत चीज़ों को ठीक करने के लिए आपको केवल इस हमारे वॉइस ओवर को लास्ट तक सुनना है और अपने आसपास के लोगों को इस इलाज के बारे में भी बताना ज़रूर है, क्योंकि उनको भी लाभ हो सके अगर आपसे, तो इससे अच्छी बात और क्या हो सकती है, जिससे कि मरीज़ घर बैठे ही अपनी इस बीमारी का इलाज कर सकता है। जी हाँ, बेहद आसान है ये उपाय। ये उपाय बहुत ही आसान है और रामबाण इलाज माने जाते हैं और आपको इसका असर पंद्रह दिनों में ही दिखने भी लगता है। ये नारियल तेल का विशेष तरह का मिश्रण है जिसे तैयार करना बहुत ही आसान है। लाल मिट्टी, जी हाँ, सबसे पहले आपको लेनी है लाल मिट्टी। लाल मिट्टी को सफ़ेद दाग का रामबाण इलाज माना जाता है, जबकि शहर में रहने वाले कम लोगों को ही इस बात की जानकारी होती है। ग्रामीण जगहों पर तो लोग इस बीमारी के इलाज के लिए लाल मिट्टी का ही इस्तेमाल करते हैं। अब विधि जान लीजिए। एक चम्मच अदरक का रस, दो चम्मच आपको लाल मिट्टी लेनी होती है। अब क्यों है ये फ़ायदेमंद, ये जानिए। लाल मिट्टी में कॉपर की मात्रा अधिक होती है। ऐसे में जब आप अपनी त्वचा पर लाल मिट्टी का इस्तेमाल करते हैं तो ये कॉपर त्वचा में मेलेनिन के निर्माण को बढ़ा देती है, जिससे सफ़ेद दाग ठीक हो जाते हैं। यानी कि एक बात और आप जान गए कि शरीर में, यानी कि आपकी त्वचा में मेलेनिन की कमी होती है, तब आपके शरीर पर सफ़ेद दाग होते हैं। अदरक से ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है, जिससे सफ़ेद दाग वाली जगह में पोषण की मात्रा पूरी होती है और दाग जल्दी से ठीक होने लग जाता है। इस तरह से आपको लगाना होता है दागों में लाल मिट्टी, ये विधि जान लीजिए। लेकिन इन दागों को ठीक करने के लिए आपको विशेष तरीके से दागों पर लाल मिट्टी को लगाने की ज़रूरत होती है। इन दागों पर लाल मिट्टी लगाने के लिए सबसे पहले एक चम्मच अदरक के रस में दो चम्मच लाल मिट्टी का पाउडर मिला करके पेस्ट बनाएं। फिर इस पेस्ट को दागों पर लगाएं। अब दो मिनट के लिए मसाज करें और फिर इसे सूखने के लिए छोड़ दें। ऐसा रोज़ाना करें, इससे सफ़ेद दाग जल्दी ही नष्ट हो जाएंगे।
इसके साथ साथ कुछ एक ज़रूरी बातों का ध्यान रखना भी बेहद ज़रूरी है। जी हाँ, इस उपाय को शुरू करने से पहले आपको नमक, मिर्च, तला हुआ मांस, मछली, शराब, धूम्रपान का सेवन बिल्कुल बंद कर देने की ज़रूरत होती है। अगर आप इन चीज़ों का सेवन बंद कर सकते हैं तभी इस उपाय को शुरू करें, क्योंकि बिना इन चीज़ों का सेवन बंद किए ये उपाय कारगर नहीं हो सकते हैं। साथ ही आप जो होम्योपैथिक इलाज इस बीमारी के लिए करवा रहे होंगे उसे इस नुस्खे के इस्तेमाल करने के दौरान जारी रखें, इससे दुगना असर होता है। इसके अलावा इस नुस्खे का इस्तेमाल करने के दौरान रोज़ाना सुबह एक गिलास लौकी का जूस पिएं। इस जूस में ग्यारह तुलसी के पत्ते और ग्यारह पुदीने के पत्ते डाल करके अगर आप पीते हैं तो आपके लिए ये ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होती है। जी हाँ दोस्तों, सफ़ेद दाग को मिटाने के लिए ये होममेड रेमेडी बेहद ही कारगर सिद्ध होती है। बस इस बात का ध्यान रखें आप कि होममेड रेमेडीज़ अपना पूर्ण असर दिखाने में थोड़ा वक्त लेती हैं, लेकिन आपका इलाज सटीक होता है। ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।